Metabolism of proteins. First the contents, energy from proteins, excretion of nitrogen wastes, and overview of metabolism of food molecules. So first the energy from proteins. Students, जैसा कि तमाम प्रोटीन्स जो है वो अमाइनो एसिड्स के मिलने से बनी होती हैं, तो नॉर्मली अमाइनो एसिड जो होते हैं जो हम फूड का हमारी डाइट का हिस्सा होते हैं, ज़्यादातर अमाइनो एसिड्स वो होते हैं जो हमारी बॉडी के अंदर फर्दर प्रोटीन्स मालिक्यूल्स को बनवाते हैं। लेकिन जब ये एक्सेसिव अमाउंट में मौजूद हैं तो फिर ये अमाइनो एसिड जो होती हैं इसकी ब्रेकडाउन होती है। अमाइनो एसिड की ब्रेकडाउन में जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है वो है डीअमीनेशन। ये अमाइनो एसिड का अमाइनो ग्रुप क्या कर दिया जाता है, अलग कर दिया जाता है, और जो बाकी चीज़ रह जाती है that is called keto acid. वो कीटो एसिड फिर आगे क्रेब्स साइकिल में एंटर होता है और इस तरह से फिर आगे जो है एटीपी प्रोड्यूस करवाता है। जाके प्रोटीन से कितनी एनर्जी हासिल होती है? नॉर्मली एक ग्राम प्रोटीन से अप्रॉक्सीमेटली फोर किलो कैलोरीज एनर्जी जो है प्रोड्यूस होती है। ये एनर्जी सेम ग्लूकोज के करीब करीब है, इसलिए हम कह सकते हैं कि वन ग्राम ऑफ ग्लूकोज या वन ग्राम ऑफ प्रोटीन से हासिल होने वाली एनर्जी ऑलमोस्ट इक्वल होती है, जबकि लिपिड से आने हासिल होने वाली डबल से भी ज़्यादा होती है। तो amount of energy from protein and glucose is almost equal. Keto acid तो चला जाएगा क्रेब्स साइकिल में और एनर्जी प्रोड्यूस कराएगा, जबकि अमाइनो एसिड का अमाइनो ग्रुप है that is producing a toxic जो वो मालिक्यूल प्रोड्यूस करवा रहा है, that is a ammonia. Ammonia cell के अंदर बहुत टॉक्सिक है, सेल के दूसरे मालिक्यूल्स को ये क्या करेगा, सवीयरली डैमेज करता है। अब इसलिए जो अमाइनो ग्रुप से पैदा होने वाली अमोनिया को फौरी तौर पर बॉडी से रिलीज़ करवाना ज़रूरी है। जो एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स हैं, एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म के अंदर चूँकि वाटर ऑलरेडी वाटर में रह रहे हैं, उनके पास पानी की कोई कमी नहीं होती है, तो जितना भी अमोनिया जो है वो फ़ौरन गिल्स की तरफ लाया जाता है या सरफेस की तरफ लाया जाता है और अमोनिया गैस को बॉडी से रिलीज़ करवा दिया जाता है। तो सिंपली हम कह सकते हैं कि वो एनिमल जिनको वाटर की शॉर्टेज नहीं है, वाटर की एबिलिटी बहुत ज़्यादा अवेलेबिलिटी, उन एनिमल्स के अंदर अमोनिया जो it simply diffuse out from the skin. वो स्किन गिल्स हो सकते हैं, वो सिंपल स्किन हो सकती है इनवर्टिब्रेट की, तो इस तरह से अमोनिया क्या चल जाए। अब वो एनिमल्स जिनको large amount of water available नहीं है, उन एनिमल्स के लिए फिर ऑप्शन ये है कि वो उस अमोनिया को लेस टॉक्सिक फॉर्म में कन्वर्ट करें। अमोनिया को लेस टॉक्सिक फॉर्म में कन्वर्ट करने की जॉब करता है लीवर। लीवर के अंदर, हमारा लीवर वैसे ही पता आपको एक बायोकेमिकल मशीनरी है, तो जो लीवर के अंदर ये अमोनिया जहाँ भी बॉडी के अंदर बनती है इसको फ़ौरन लीवर में भेजा जाता है। लीवर के अंदर अमोनिया को कन्वर्ट किया जाता है यूरिया में, और फिर ये यूरिया किडनी के थ्रू यूरिन के फॉर्म में हम बॉडी से रिलीज़ कर देते हैं। अब कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जिनको वाटर की बहुत एक्यूट शॉर्टेज है, यूरिया रिलीज़ करने के लिए मॉडरेट वाटर चाहिए जैसे हमें अवेलेबल है। हमारा बॉडी जो है वो अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट करता है लीवर, और फिर वो हमारे किडनी के थ्रू फिल्टर आउट हो जाता है। लेकिन वो एनिमल जिनको एक्यूट शॉर्टेज ऑफ वाटर है, तो फिर उसमें यूरिक एसिड जो है बनता है। यूरिक एसिड सबसे कम टॉक्सिक होता है, इसको कुछ टाइम तक स्टोर भी रखा जा सकता है। ये एक ओवरव्यू हमारे पास है कि किस तरह से प्रोटीन्स या बाकी मालिक्यूल जो उनकी मेटाबोलाइज होता है, कैसे एनर्जी प्रोवाइड करे। Let we start with proteins. Proteins की जब ब्रेकडाउन होती है तो अमाइनो एसिड बनता है। अमाइनो एसिड की जब फर्दर आगे ब्रेकडाउन होगी तो उसमें कीटो एसिड बनेगा। वो कीटो एसिड या तो पायरुवेट को ज्वाइन करेगा या एसिटाइल कोएंजाइम ए बना देगा या वो कीटो एसिड फिर आगे डायरेक्टली क्रेब्स साइकिल में आ जाएगा। जबकि अमाइनो एसिड से जो अमोनिया है वो एज अमोनिया रिलीज़ हो जाएगी या फिर अमोनिया की फॉर्म में अगर रिलीज़ नहीं है तो फिर ये यूरिया वगैरह की फॉर्म में बॉडी से रिलीज़ कर दी जाती है। तो इस तरह से ये ओवरऑल जो है वो, लेकिन जो एनर्जी हासिल होनी है वो कहाँ से होनी है? वो कीटो एसिड प्रोटीन से अमाइनो एसिड, अमाइनो एसिड से कीटो एसिड और कीटो एसिड आगे क्रेब्स साइकिल में एंटर होकर जो एनर्जी देगा, क्रेब्स साइकिल से आगे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन चलेगी। अच्छा, सेम यही मैकेनिज्म हमारे पास कार्बोहाइड्रेट और फैट्स के भी हैं। कार्बोहाइड्रेट से भी शुगर तो ग्लूकोज बनता है, ग्लूकोज से ग्लाइकोलिसिस, ग्लाइकोलिसिस से क्रेब्स साइकिल और फिर इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन। यानी क्रेब्स साइकिल और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन सब में कॉमन है। फैट्स में भी यही होता है। फैट्स में ग्लिसरॉल से ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट वो ग्लाइकोलिसिस में चला जाएगा, जबकि फैट्स के जो मेन फैटी एसिड्स हैं वो एसिटाइल कोएंजाइम ए बनाते हैं जो क्रेब्स साइकिल और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन चलाएंगे। और अल्टीमेटली ये तीनों बायोमोलिक्यूल प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट से क्या होगा कि क्रेब्स साइकिल और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन चलेगी जिससे एटीपी प्रोड्यूस होगी।